समान काम समान वेतन मुद्दे पर बड़ी खबर आ रही है गर्दनी बाग से। गर्दनी बाग में नियोजित शिक्षकों पर पुलिस का डंडा चला है, लाठीचार्ज हुआ है। नियोजित शिक्षक समान काम समान वेतन मुद्दे को लेकर कर रहे थे प्रदर्शन। प्रदर्शन के बाद विधानसभा के घेराव के लिए कूच कर गए शिक्षक और इसके बाद शिक्षकों पर लाठीचार्ज हुआ है और लाठीचार्ज ही नहीं, बर्बरता पूर्वक लाठीचार्ज इसको कह सकते हैं। आप देख सकते हैं तस्वीरों में सिर फटा हुआ है, शिक्षक बेहाल है और ये लाठीचार्ज हुआ है गर्दनी बाग में। शिक्षक अपनी मांग को लेकर सुबह से ही गोलबंद हो रहे थे और 18 तारीख को जैसा कि व्हाट्सएप वायरल मैसेज में और अन्य माध्यमों से खबर आ रही थी कि उग्र प्रदर्शन होने की पूर्ण संभावना है और आज एक बजे के बाद उग्र प्रदर्शन शिक्षकों का, नियोजित शिक्षकों का हुआ और इस प्रदर्शन के बाद पुलिस ने लाठीचार्ज किया है और पुलिस के लाठीचार्ज से कई शिक्षक बुरी तरह घायल हुए हैं। सिर फटने की खबर आ रही है, शिक्षकों में रोष है और नियोजित शिक्षक अभी भी धरना स्थल पर डटे हुए हैं। शिक्षकों की मुख्य मांग समान काम के बदले समान वेतन है। सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया कि समान काम के बदले समान वेतन नहीं दिया जाएगा, पर नियोजित शिक्षक मानने को तैयार नहीं है और इसी क्रम में आज 18 जुलाई को स्कूल बंद करके नियोजित शिक्षक धरना प्रदर्शन करने पहुंचे थे गर्दनी बाग में और धरना प्रदर्शन के ही क्रम में विधानसभा के घेराव के लिए आगे बढ़ने पर पुलिस ने लाठी चार्ज किया और लाठी चार्ज के क्रम में नियोजित शिक्षक घायल हुए हैं और ये प्रदर्शन बहुत उग्र हुआ। उसके बाद बर्बरतापूर्वक लाठी चार्ज में कई शिक्षकों के सिर फटे हैं और घायल होने की खबर आ रही है। आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं 18 जुलाई को सभी स्कूलों में पठन पाठन बंद रहेगा। समान काम समान वेतन को लेकर शिक्षक सामूहिक अवकाश पर रहेंगे। ये खबर है पूर्णिया भास्कर न्यूज की और आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। और इसी के बाद आज 18 जुलाई को उग्र प्रदर्शन हुआ और प्रदर्शन के क्रम में लाठीचार्ज की खबर है। आपको हम ये खबर भी पढ़ के सुनाते हैं। 18 जुलाई को शिक्षक सामूहिक अवकाश में रहकर विधानसभा का घेराव करेंगे और इसी विधानसभा के घेराव के क्रम में शिक्षकों पर लाठीचार्ज हुआ। विधानसभा ऐसा स्थल है जहां पे आम आदमी, आम नागरिक बिना अनुमति के प्रवेश नहीं कर सकता और बात घेराव की थी। ऐसे में पुलिस ने लाठी चार्ज कर दिया है नियोजित शिक्षकों पर और कई शिक्षकों के घायल होने की खबर है। जैसे ही इस पर ताज़ा अपडेट आता है, Siksha sudhar rojgar आंदोलन के चैनल के माध्यम से हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। Siksha sudhar rojgar हर कदम आपके साथ।